हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल automation fever में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सीखेंगे एक फोल्डर के अंदर मल्टीपल नेस्टेड फोल्डर्स है और उनमें बहुत सारी फाइल्स है। उन सारी फाइल के डेटा को हम एक पर्टिकुलर सीट में कंपाइल कैसे कराते हैं। इस लेक्चर के लिए हम जिस डेटा का यूज करने वाले हैं सबसे पहले उसको देखते हैं। सो हमारे पास FSO लेक्चर 7 नाम का एक फोल्डर है, उसके अंदर मास्टर नाम की एक हमारे पास डायरेक्टरी या फोल्डर है। इसके अंदर हम जाएं तो यहाँ पर आपको कुछ फोल्डर्स और कुछ फाइल्स मिलेगी और इनमें से किसी भी फोल्डर के अंदर जाए तो इसके अंदर फाइल्स और फोल्डर होंगे, उसके अंदर फिर फाइल्स और फोल्डर होंगे और इसके अंदर फिर फाइल्स और फोल्डर होंगे। सो इस तरह हमारे पास एक फोल्डर के अंदर मल्टीपल नेस्टेड फोल्डर्स हैं और उनके अंदर जितनी भी सारी फाइल्स हैं उन सब के डेटा को हमें अपनी इस आउटपुट वाली सीट में कंपाइल कराना है। हमारे इस वीडियो लेक्चर को देखने से पहले आप हमारे लास्ट वीडियो लेक्चर को ज़रूर देख लीजिएगा। इसमें हमने एक प्रोजेक्ट पे काम किया था जिसमें मल्टीपल नेस्टेड फोल्डर्स के अंदर जितनी भी फाइल्स थी उनको एक पर्टिकुलर फोल्डर में हमने कॉपी कराया था। उस प्रोजेक्ट के लिए हमने जो कोड लिखा था उसी में हम आगे कोड लिखेंगे। उस प्रोजेक्ट का लिंक हम अपनी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और साथ ही ऊपर आई बटन पर ऐड कर देंगे। सो चलिए चलते हैं वीबी एडिटर में और बात करते हैं कि हमें चेंजेस क्या-क्या करने पड़ेंगे। सो पहला जो हमने मैक्रो बनाया है इसमें हम ज़्यादा कुछ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ सोर्स फोल्डर का पाथ एक वेरिएबल में स्टोर करा के दूसरे मैक्रो को कॉल करा रहे हैं। और जो हमारा दूसरा मैक्रो है इसमें हम क्या कर रहे हैं, एक एक फोल्डर के अंदर जा रहे हैं, वहाँ पे जितनी भी फाइल्स है उसको कॉपी करा के ऑल फाइल्स वाले फोल्डर में डलवा रहे हैं। सो जो हमको चेंजेस करने हैं वो यहीं पर करने हैं, क्योंकि हमको यहाँ पर फाइल कॉपी नहीं करानी है, फाइल के अंदर का डेटा हमको कॉपी करा के आउटपुट वाली सीट में डलवाना है। तो इस लाइन को हम डिलीट कर देंगे। तो सबसे पहले ये जो फाइल हमको मिल रही है इसको ओपन करवाते हैं और ओपन करवाने के लिए एक्सेल की किसी फाइल को हम यूज करते हैं वर्कबुक्स कलेक्शन का और उसके ओपन मेथड का। इसमें हम दे देंगे फाइल का पाथ, तो हमारे फाइल का पाथ हमें मिल जाएगा एफएल वाले वेरिएबल पर अगर हम पाथ प्रॉपर्टी यूज करें उससे। अब जो भी इस फाइल का पाथ आ रहा होगा एक्सेल की फाइल का, इसको स्टोर करा लेते हैं हम एक वर्कबुक टाइप के वेरिएबल में। उसके लिए लिखते हैं set W K B equal to workbooks dot open. और अगर हम किसी ऑब्जेक्ट का रेफरेंस किसी वेरिएबल में स्टोर कराते हैं तो तब हम जो पैरामीटर देते हैं वो ब्रैकेट के अंदर देते हैं, वरना एरर आती है। एक्सेल की फाइल ओपन कराने के बाद आगे हमें क्या करना है, तो जैसे भी कोई फाइल ओपन होगी तो उसकी सिर्फ सीट वन में डेटा होगा। तो सीट वन में हमको क्या करना है, पूरे डेटा को हम सेलेक्ट करेंगे, उसके जितना भी डेटा है। उसके बाद उस सीट के हेडर को छोड़ के जितना डेटा है कॉपी करेंगे और उसको आउटपुट वाली सीट की जो लास्ट रो है जहाँ पर डेटा है उससे अगली वाली रो में हम पेस्ट कराएंगे। सो पहले हम आउटपुट वाली सीट की लास्ट रो निकाल लेते हैं जहाँ पर डेटा है। उसके लिए एक वेरिएबल हम डिक्लेयर कर लेते हैं लॉन्ग टाइप का, और लूप के अंदर हम लास्ट रो निकालते हैं। लास्ट रो हमें निकालनी है आउटपुट वाली सीट की, जिसका डोमेन नेम है सीट वन। तो हम लिखेंगे sheet one dot cells rows dot count one dot end excel up dot row, और आउटपुट सीट की जो लास्ट रो है उससे अगली रो पे हमें डेटा पेस्ट कराना है, तो यहाँ पर हम वन ऐड कर देंगे। अब जो भी एक्सेल की फाइल ओपन होगी उसमें हम क्या करेंगे, उसकी पहली सीट से जितना भी डेटा है उसका रेफरेंस हम गेट करेंगे करंट रीजन से, और फिर उसका हेडिंग हम छोड़ने के लिए ऑफसेट यूज करेंगे, फर्स्ट रो छोड़ देंगे और फिर जो भी डेटा हमें मिलेगा उसको कॉपी कर लेंगे। और उसको पेस्ट कहाँ कराना है हमें, सीट वन में। तो हम लिखेंगे sheet one dot range column A, और किस रो पर, लास्ट रो से पेस्ट होना स्टार्ट करना है। डॉट पेस्ट स्पेशल का यूज करेंगे यहाँ पर, और पेस्ट स्पेशल का ऑप्शन हम अक्सर पेस्ट ऑल यूज कर लेंगे। इसके बाद हम जो भी ये फाइल ओपन करेंगे इसको बंद करा देंगे। उसके लिए हम क्लोज मेथड का यूज करेंगे और क्लोज करते हुए हम सेव चेंजेस पैरामीटर को इसके फॉल्स कर देंगे। गलती से अगर उस फाइल में कुछ चेंज हो गया हो तो जब ये मैक्रो का कोड हमारा उस फाइल को क्लोज कर रहा हो तो उन चेंजेस को सेव ना करें। हमारा कोड तैयार है। एक काम और यहाँ पे कर लेते हैं हम। हम क्या करते हैं, जो हमारे अलर्ट्स है उनको डिसेबल करा देते हैं और सबसे लास्ट में इनेबल करा देते हैं।
और जब ये मैक्रो रन हो जाए तो मैसेज बॉक्स में हमें डन डिस्प्ले हो जाए। सेव करते हैं, एक्सेल की सीट पे जाएं और कंपाइल डेटा वाला जो ये हमारा बटन है इस पे मैक्रो को हमने असाइन कर लिया है। इस पर क्लिक करके अपने कोड को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा वीबीए का कोड एक एक फाइल को ओपन कर रहा है और वहाँ से जितना भी डेटा है सीट वन में कॉपी करके वो आउटपुट वाली सीट में कंपाइल कराता जा रहा है। तो यहाँ पर काफ़ी सारी फाइल्स हैं। सो हमारा कोड सारी फाइल को कंपाइल करने में थोड़ा टाइम लेगा। तो हम क्या करते हैं, वीडियो को अभी पॉज कर देते हैं और जब सारा डेटा कंपाइल हो जाएगा तो हम आगे कंटिन्यू करेंगे। सो, सारी फाइल्स का डेटा हमारी आउटपुट वाली सीट में कंपाइल हो चुका है और सबसे लास्ट में हमें मैसेज बॉक्स में डन भी डिस्प्ले हो गया है। सो, इस तरह recursive programming का यूज करके आप अगर चाहें सो नेस्टेड फोल्डर कितने भी नेस्टेड हो, सबके अंदर जितनी भी फाइल्स हो उनके डेटा को आप कहीं पर कंपाइल करा सकते हैं। इस वीडियो में हमने कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन नहीं किया, जैसे लास्ट रो हमने कैसे निकाली है, क्योंकि ये हम बार-बार अब तक करते आ रहे हैं। सो वीडियो थोड़ी लंबी ना हो जाए इसलिए कुछ चीज़ों को हमने एक्सप्लेन नहीं किया है, क्योंकि हम एडवांस वीबीए सीख रहे हैं तो ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको आती ही होगी। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।